नमस्कार भाइयों बहनों, जेरेनियम एक आकर्षक लाल रंग का फूल असीम सुंदरता और स्वास्थ्य लाभ के कारण प्रकृति का वरदान माना जाता है। इसका सर्वाधिक प्रयोग एरोमा थेरेपी के क्षेत्र में होता है। जेरेनियम का पे, तेल पेट की समस्याओं, तंत्रिका संबंधी बीमारियों आदि बीमारियों को ठीक करने में मदद कर सकता है। जेरेनियम तेल इसकी सुगंधित पत्तियों से निकाला जाता है। इसकी कई प्रजातियाँ विकसित की गई हैं। इसका तेल लगभग बिना रंग का होता है, लेकिन इसके तेल में लगभग सड़सठ यौगिक होते हैं। इसका तेल गुलाब की सुगंध के समान होता है। जेरेनियम तेल के मुख्य घटक सिट्रे, सिट्रोनेलोल और गेरानियोल है। इसका आमतौर पर शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक स्वास्थ्य को बढ़ाने के लिए कई उपचारों में किया जाता है। जेरेनियम तेल घावों के माध्यम से रक्त के प्रभाव को रोकने में मदद करता है, रक्त के थक्कों के गठन को तेज करता है, घाव तेजी से भरने में मदद करता है। इसका तेल शरीर में विषाक्त पदार्थों को भी रोकता है, बवासीर को रोकने में भी मदद करता है। इसका तेल प्रजनन कोशिकाओं के विकास को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। यह शरीर में मौजूद मृत कोशिकाओं के पुनर्चक्रमण में भी मदद करता है। जेरेनियम तेल की सुगंध को लेना किसी भी की आत्मा के लिए शांति के रूप में और थकान को कम करता है। इसका दिमाग और शरीर पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जेरेनियम की पत्तियों को चाय बनाने के लिए पीसा जा सकता है। इसमें सुखदायक गुण पाए जाते हैं। <clears throat> नसों को शांत करने में मदद करते हैं। जेरेनियम तेल में मूत्रवर्धक गुण होता है, जो शरीर को निराविषकारी करने में बेहद मददगार होता है, क्योंकि यह एंटीऑक्सीडेंट है। यह पेशाब की दर को समतल करके विषहरण में भी मदद करता है। जेरेनियम तेल प्रकृति में कसैले हैं। यह शरीर के कई हिस्सों में संकुचन उत्पन्न करता है और चेहरे की त्वचा का रंग निखारने और बढ़ती उम्र के प्रभावों को रोकने के साथ झुर्रियों से लड़ने में मदद करता है। डॉक्टर फंगल संक्रमण से निपटने के लिए भी इसे उपचार में देते हैं। सांस की समस्याओं को ठीक करता है। अनुसंधानों से पाया गया है कि जेरेनियम का तेल जलन, सूजन प्रतिक्रियाओं को बाधित करता है। जेरेनियम तेल मस्तिष्क के रसायन विज्ञान के साथ प्रतिक्रिया करता है, जो मनोभ्रंश, भूलने की बीमारी, अल्जाइमर आदि जैसी खतरनाक बीमारी।